खबर जारकंड का वक्त है और मैं हूँ आपके साथ राहुल संहा जारकंड की राजदानी राची में बीजेपी ने प्रदेश की एमंत सोरेन सरकार के खिलाप आक्रोश रैली निकाली इस दोरान उन्होंने इंडी गडबंदन के सरकार के खिलाप प्रदर्शन किया और प्रदर्शन के दरान पुलिस ने प्रदर्शन कारियों पर आंसो गैस के गोले छोड़े राची में बीजेपी का ग्रोश नजर आया टॉप लीडर्स ने कारिकरताओं में भरा जोश एलान से पहले चुनावी बिगल्प्पुका मुराबादी मैदान में बीजेपी का अक्रोश जम कर निकला रैली का मैदान रण छेत्र में तबदील नजर आया आसुग एस का इस्तेमाल हुआ तो वाटर कैनन से रोकने की कोशिशें हुई फिर तो एस के बाद पथर बाजी का दौर भी शुरू हो गया वैसे में बैरिकेट तो तोड़ने का प्रयास करना लगातार बड़े बड़े पत्थर जवानों के चलाना यह बिल्कुल गयर कानूनी कार्ज है और उन लोगों ने जवानों के जान लेने का प्रयास किया है इतने बड़े बड़े पत्थर चले हैं इस बवाल में कई बिजेपी कारी करताओं को चोटे आई तो पोलिस वाले भी जखमी हुए उधर रैली में जोश भर ने पहुचे पुदेश बिजेपी के टॉप लिडर्स ने महागड मंधन की सरकार पर ताबर तोड़ वार किया कि नवजवानों से वो बिल्कुल डर गए हैं जबड़ा गए हैं और इस कारण से आप सोच रहे हैं कि साइद रोके आप कहां रोक पाईएगा पुरे जारगन में लोग निकल गया है तरसल इस आक्रोश रैली के साथ विजेपी ने ऐलान से पहले चुरावी शंखराद कर दिया है सरकार को कैसे और किन मुद्दों पर घेरना है इसके तयारी शुरू हो गई है तनहे के साथ कामरान जलीली, जी मीडिया, राची इस प्रदर्शन के दोरान बीजेपी ने सीम आवास गेरने की कोशस की तो बैरिकेडिंग कर उन्हें रोकने की कोशस की गई और इसके बाद पवाल हो गया पुलिस ने आसू गैस के गोले छोड़े और अब बीजेपी का आरोप है कि आसू गैस के जो गोले छोड़े गए थे वो एकस्पाइड थे जससे बीजेपी के कई कारेकरता विमार हो गया उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया है आसू गैस के यह देखे एकस्पाइड हो चुके सेल से फेका गया इनको जनता के हिल्थ का भी ध्यान नहीं है और जिस प्रकार का आसू गैस इस प्रकार का आसू गैस चोड़ा गया ऐसा पहले कभी नहीं था लोग सांस नहीं ले पा रहे थे लोग बिमार हुए बुलिट् लोग लोग तंदर किसी सरकार को होना चाहिए तो इस बवाल के बाद बीजेपी के रहताTheton To extend बें बर्ति कराया गया है बीजेपी प्रदेशorden संगठन मंत्री कर्मवीर तुनिम और compute्ष्व कर ne fik बायल के बारुण करताओं से मिलकर उनका हाल चाल पूछा और बैतर इलाज का भरोसा दिलाया करते हैं लोग बंदर ला करते हैं इसे बेच ही बंतब इसो सर्मा ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है उन्होंने लिखा कि जारकंड से जो तस्वीरे आई है उनमें मैंने युवाओं का आक्रोश देखा है जियमेम कॉंग्रिस की सरकार ने आखों पर पट्टी बांद लिया लेकिन याद रखें युवाओं के जोश्ट से सरकार बनती है और उनके आक्रोश से सरकार गिरती भी है राज्जी के युवा आपका एहंकार तोड़े के इमंता विश्वा सर्मा का ये पोस्ट आप देख रहे हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उन्होंने पोस्ट किया है राची में बवाल पर असंग सियम का ये पोस्ट इधर जेमेम ने बीजेपी युवा मोर्चा की आक्रोश रैली और केंदर सरकार पर जोड़दार वार किया सुप्रियों बटाचारी ने कहा कि आज का बीजेपी का कारेकरम पूरी तरह से असफल रहा और जेमेम के कारेकरता जो सड़क पर उत्रे उसकी गूंज राज्जिस से लेकर दिल्ली तक सुनाई थी हमारे यहां के जो प्रतिपक्ष राजिनितिक दल है उन्होंने अपना एक कारेकरम आजजित किया जबकि जो प्रशाशन को जांकारिश दी गई थी कि भारती जन्ता पार्टी के युवा मोर्चा के द्वारा एक सभा की जाएगी मौराबादी मैदान जो पूनता लोकतांत्रिक ढंक की होगी लेकिन वो समस्तायजन कि जो तैयारी की गई सी ताकि बड़ी संख्या में सित्रा पैदा हूँ उदर जम्षित्पुर से अंगामे की तस्वीर सामने आई है बीजेपी के कारेकरता राची की रैली में शामिलों ने जा रहे थे पार्टी के महान अकर अध्यक्षा सुदान्शू होजा का आरोप है कि उनकी गारियों को चेकिंग के नाम पर प्रशासन ने रोक दिया सुदान्शू होजा की अगुआई में पार्टी गारेकरताओं में विरोध जताया और इस दोरान जमकर नारेबाजी भी की यह अगामे की तस्वीर आप देख रहे हैं जमश्रितपूर की यह तस्वीर है दरसल जमश्रितपूर से भी बीजेपी युवा मोर्चा के कारेकरता बड़ी संक्या में शामिल होने जा रहे थे रांची के आकरोश रैली में और आरोप है कि इस दोरान प्रशासन ने जान पूच कर चेकिंग के नाम पर इन्हें रूख दिया जिसके बाद तमाम कारेकरताओं ने विरोध दर्ज कराया और नारे बाजी की